UJJAIN के माधव कॉलेज में किताब बांटने को लेकर NSUI नेता ने कॉलेज प्रबंधन पर निशाना साधते हुए कहा कि परीक्षा के बाद किताब बांटना विद्यार्थियों के पैसे की बर्बादी है। UJJAIN सहित पूरे प्रदेश में उच्च शिक्षा विभाग की ओर से अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों को वितरित की जा रही है। किताबों के वितरण को लेकर NSUI छात्र नेता बबलू खींची का कहना है कि UJJAIN के माधव कॉलेज में किताबों का वितरण परीक्षा के बाद किया जा रहा है। देखा जाए तो परीक्षा के बाद किताबों के वितरण से विद्यार्थियों को किसी तरह का कोई लाभ नहीं होगा। ऐसे में पूर्ण रूप से आम जनता के पैसों की बर्बादी है।
विद्यालय में B, B A B com second year और थर्ड ईयर की एग्ज़ाम चल रही है जो कि ख़त्म होने को आई है। उसके बावजूद इन, इन बच्चों को जो प्रवेश के बाद जो किताब मिलनी थी पढ़ने के लिए वो कल आकर ट्रक खाली हुआ है माधव महाविद्यालय में। ये छात्रों के पैसे का दुरुपयोग है। अब जब परीक्षा ही खत्म हो गई तो बच्चों को किताब पढ़ने के लिए दी जा रही है तो वो किस काम की? वो सिर्फ रद्दी के भाव बिकेगी। ये शासन के पैसों का खुला दुरुपयोग हो रहा है। करोड़ों रुपए लाखों रुपए की किताबें जो आज देखिए रद्दी के भाव बिकना है। अब ये परीक्षा के बाद बांटी जाएगी तो किसी काम की नहीं रहेगी।
ये जो बच्चों को बांटने का समय रहता है उस समय क्यों नहीं बांटते ये?
इनका कहना है कि ठेका नहीं हुआ था, शासन से मंगवाई नहीं गई है। ये प्राचार्य की नाकामी का नतीजा है कि बच्चों को पुस्तकें उपलब्ध नहीं दी जा रही पढ़ने के लिए। ये शासन का है कि रिजर्वेशन के बच्चों को बुक मिलना चाहिए निःशुल्क पढ़ने के लिए। तो जब सत्र खत्म होने को आया, एग्जाम खत्म होने को उसके बाद किताब आई है, अब कब बांटेंगे और कब इसकी पढ़ाई करेंगे?
क्या क्या कहना चाहोगे इस बारे में? क्या?
किस प्रकार से बच्चों का नुकसान हो रहा है?
ये छात्रों के साथ धोखा किया जा रहा है प्राचार्य और शिक्षा मंत्री के द्वारा, क्योंकि यह सब चीज़ पहले जब एग्जाम एग्जाम चालू होने के पहले मिलनी चाहिए, जिससे छात्र पढ़ के और परीक्षा दे पाए। पर परीक्षा देने के बाद बांटने का क्या औचित्य है? यह शासन का पैसों का खुला दुरुपयोग है। अपने चहेतों को उपकृत करने के लिए ये रद्दी के भाव किताबें बिकेगी। एक, एक हिसाब से ये लाखों करोड़ों रुपए की रद्दी बेची जा रही है शासन को।
UJJAIN से विमल बेंडवाल की रिपोर्ट।